Morning students, myself Doctor Bharat Singh Meena from Government College Kota. आज हम Oxidation and Reduction के अंतर्गत जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो हमारा टॉपिक है ऑक्सीकरण अवस्था चित्र बनाने की विधि, या हम कहें construction of oxidation and oxidation state diagrams. देखिए, ऑक्सीकरण अवस्था चित्र बनाने की विधि और इसके कुछ पॉइंट्स हैं, उनके बारे में हम समझते हैं। पहला पॉइंट तो ये है कि जो जीरो Oxidation अवस्था होती है उस पर सब तत्वों की जो फ्री एनर्जी होती है उसे जीरो मानते हैं। दूसरा है कि प्रत्येक रिडॉक्स अभिक्रिया के लिए जो फ्री एनर्जी चेंज की कैलकुलेशन हम क्या करते हैं, कैलकुलेशन कर लेते हैं कि किसके अनुसार, समीकरण एक के अनुसार। और इसके लिए जो रिडॉक्स अभिक्रिया में उत्पन्न हुए इलेक्ट्रोड विभव ई को हम माइनस जेड से गुणा कर लेते हैं, और जेड क्या है, उन इलेक्ट्रॉन्स की संख्या है जो रिडॉक्स रिएक्शन में ऑक्सीकारक तत्व के एक परमाणु द्वारा ग्रहण किए जाते हैं। क्लियर? जेड क्या है, जो रिडॉक्स अभिक्रिया में ऑक्सीकारक तत्व के एक परमाणु द्वारा ग्रहण किए गए इलेक्ट्रॉन्स की संख्या। थर्ड पॉइंट है कि जो जीरो है उसे हम कहें शून्य से दाएँ हाथ की ओर हम धनात्मक ऑक्सीकरण अवस्थाएँ लिखते हैं शून्य से, और बाएँ हाथ की ओर जो शून्य है उससे बाएँ हाथ की ओर हम ऋणात्मक ऑक्सीकरण अवस्थाएँ लिखते हैं। चौथा ऑक्सीकरण अवस्था चित्र बनाने की विधि का पॉइंट है वो है कि प्रत्येक ऑक्सीकरण अवस्था के लिए यदि फ्री एनर्जी की वैल्यू पॉजिटिव है तो आपका जो मान है वो शून्य से ऊपर की हो, ओर होगा। किस सिचुएशन में, जब फ्री एनर्जी का मान धनात्मक है। और यदि फ्री एनर्जी का मान ऋणात्मक है तो जो मान होगा वो शून्य से नीचे की ओर होगा। इस प्रकार यदि शून्य से हम प्रारंभ करके प्रत्येक ऑक्सीकरण अवस्था से रिलेटेड फ्री एनर्जी के बिंदु लगा देंगे और अंत में हम क्या करेंगे कि ऑक्सीकरण अवस्था के जो क्रमिक चेंजेज हैं उनसे सब बिंदुओं को जोड़ देंगे। उदाहरण के लिए अगर हम देखें तो कार्बन के लिए अगर एसिडिक और एल्कलाइन मीडियम में ऑक्सीकरण अवस्था चित्र हम देखेंगे तो हमें निम्न प्रकार से बना सकते हैं उसको। कैसे, इसमें क्या करेंगे कि सबसे पहले तो हम ऊपर दिए गए लेटिमर आरेख से इलेक्ट्रोड विभव के मानों से इस प्रकार की बैलेंस रिडॉक्स रिएक्शंस बनाएंगे, जो रिएक्शन, रिएक्शंस क्या करेंगे, शून्य से धनात्मक अथवा ऋणात्मक ऑक्सीकरण अवस्था परिवर्तन की ओर बढ़े, और इन चेजे, इन चेंजेज के लिए जो आवश्यक इलेक्ट्रॉन्स की संख्या है उसे हम जेड, उसे हम ज्ञात कर लेते हैं। और फिर ये जो जेड है, जो हमने आवश्यक इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्ञात की है, उसको हम किसके साथ गुणा करेंगे, इलेक्ट्रोड विभव के मान ई के साथ। और इस प्रकार से हम गुणा करने के बाद फ्री एनर्जी परिवर्तन का मान ज्ञात कर लेते हैं। अब देखते हैं कि कार्बन की अम्लीय और क्षारीय माध्यम में ऑक्सीकरण अवस्थाएं की रिएक्शंस। देखिए, अगर आपका एसिडिक मीडियम है तो यहाँ पर जो रिडॉक्स अभिक्रिया है उसके इलेक्ट्रोड विभव और फ्री एनर्जी के वैल्यूज किस प्रकार से आते हैं। जब आपका कार्बन जिसकी oxidation state जीरो है एच टू ओ से रिएक्शन करेगा और सी ओ के रूप में ये परिवर्तित हो जाएगा। तो यहाँ पर कार्बन की जीरो से oxidation स्टेट प्लस टू में परिवर्तित हो गई और इलेक्ट्रोड विभव का मान माइनस पॉइंट फिफ्टी टू वोल्ट और फ्री एनर्जी यहाँ पर प्राप्त हुई plus one point zero four electron volt. अब देखिए जो ये सी ओ बना, कार्बन से सी ओ बना, अब ये सी ओ जो प्लस टू oxidation स्टेट वाला है ये अगेन एच टू ओ से रिएक्शन करेगा और H two C two O four का निर्माण करेगा। तो यहाँ पर जो कार्बन की oxidation स्टेट है वो प्लस टू से प्लस थ्री में परिवर्तित हो गई और यहाँ का जो इलेक्ट्रोड विभव अब आएगा वो माइनस पॉइंट ट्वेंटी सिक्स वोल्ट आ रहा है और जो फ्री एनर्जी प्राप्त हो रही है वो plus point twenty six electron volt प्राप्त हो रही है। इसी प्रकार से ये रिएक्शन आगे आपको नजर आ रही है, इस प्रकार से ये कंप्लीट होती है। अब हम बात करते हैं एल्केलाइन मीडियम में। जब कार्बन एल्केलाइन मीडियम में रिडॉक्स अभिक्रिया के रूप में रिएक्शंस करेगा तो यहाँ पर carbon again zero oxidation state में, ओ एच एल्केलाइन मीडियम है, सी ओ के रूप में इसका निर्माण हो गया है और जीरो से प्लस टू में इसकी oxidation स्टेट परिवर्तित हो गई है। अब देखिए यहाँ पर भी जो इलेक्ट्रोड विभव का मान है वो प्लस थर्टी वन है, पॉइंट थर्टी वन, और फ्री एनर्जी की जो वैल्यू प्राप्त हुई वो हुई minus point sixty two electron volt. अब देखिए यहाँ पर अगेन जो सी ओ है उसकी प्लस oxidation स्टेट है, वो सी ओ पहले तो किस में परिवर्तित होगा, C two O four two minus में, और then उसकी जो oxidation स्टेट है वो भी चेंज हो गई, प्लस टू से किस में कन्वर्ट हो गई, प्लस थ्री में।
और साथ ही इसका इलेक्ट्रोड विभव का मान और फ्री एनर्जी का मान भी चेंज हो गया है। तो इलेक्ट्रोड विभव का मान कितना हो गया, प्लस पॉइंट ट्वेंटी थ्री, और फ्री एनर्जी कितनी प्राप्त हुई, माइनस वन पॉइंट ट्वेंटी थ्री। इसी प्रकार से ये सी टू एच फोर आगे ओ एच से रिएक्शन करेगा और आगे कार्बोनेट के रूप में परिवर्तित हो जाएगा और साथ ही इसकी Oxidation स्टेट भी परिवर्तित हो जाएगी। और ये सब परिवर्तित होने के बाद इसका इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोड विभव और फ्री एनर्जी की वैल्यूज भी चेंजेस हो जाएंगी। इस प्रकार से आपने देखा कार्बन का एसिडिक और बेसिक मीडियम में किस प्रकार से रिडॉक्स रिएक्शंस होती हैं और साथ में उनके इलेक्ट्रोड विभव और फ्री एनर्जी के मान परिवर्तित होते नजर आते हैं। अब हम देखेंगे कि शून्य Oxidation स्टेट पर जो फ्री एनर्जी का मान है उसे हम क्या मानेंगे, शून्य मानते हुए आपकी जितनी भी Oxidation स्टेट्स हैं उनसे रिलेटेड फ्री एनर्जी के मध्य हम क्या खींचेंगे, ग्राफ खींचेंगे। और यह ग्राफ अथवा हम कहें उसे ऑक्सीकरण अवस्था चित्र या हम उसे फ्रॉस्ट आरेख बनाते समय हमें निम्न बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। पहली बात क्या है कि जेड का कैलकुलेशन करते समय बैलेंस इक्वेशन में केवल इलेक्ट्रॉन की संख्या ही नहीं देखते, अपितु हम क्या देखते हैं कि प्रत्येक परमाणु कितने इलेक्ट्रॉन मुक्त कर रहा है या ग्रहण कर रहा है। केवल हम बैलेंस इक्वेशन में इलेक्ट्रॉन की संख्या ही नहीं देखेंगे, वो दो चीज़ों को भी देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन मुक्त हो रहे हैं अथवा ग्रहण किए जा रहे हैं। आप देखिए इस इक्वेशन के माध्यम से यहाँ पर C two O four two minus alkaline medium में रिएक्शन कर रहा है, कार्बोनेट बन रहा है, जल बन रहा है और साथ में दो इलेक्ट्रॉन मुक्त हो रहे हैं। देखिए इसमें दो इलेक्ट्रॉन मुक्त हो रहे हैं, लेकिन साथ में आपको क्या दिखाई दे रहा है कि C two O four two minus में कितने कार्बन परमाणु हैं, दो, और ये क्या हो रहे हैं, ऑक्सीकृत हो रहे हैं। लेकिन जो जेड का मान है वो क्या है, एक ही होगा, दो नहीं होगा। और सेकंड, ग्राफ में किसी अणु, परमाणु या आयन की फ्री एनर्जी का मान हमेशा हम शून्य काउंट नहीं करते हैं। आप देखिए यहाँ पर कार्बन एच थ्री ओ प्लस से रिएक्शन किया, टू इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए, सी एच थ्री ओ एच का निर्माण हुआ, साथ में निर्माण हुआ वाटर का एच टू ओ, और इसके लिए इलेक्ट्रोड का जो मान आया वो आया minus point thirty three volt. और यहाँ पर जो जब कैलकुलेशन किया माइनस जेड और इसकी गणना की तो ये आया plus point six sixty six electron volt. अब आप ग्राफ से देखेंगे कि जो मेथेनॉल है C H three O H की जो फ्री एनर्जी है वो शून्य से कहाँ किसके ऊपर गिनेंगे, plus point sixty six electron volt ऊपर की ओर गिनेंगे। लेकिन जो इक्वेशन है C H three O H plus H three O plus plus two electron ग्रहण किए तो ये सी एच फोर मीथेन में कन्वर्ट हो गया प्लस एच टू ओ, और इसका जो इलेक्ट्रोड का मान आया वो plus point fifty nine volt और ये आपका माइनस जेड और इसके विभव का मान इस प्रकार से ये आपको minus one point eighteen electron volt प्राप्त होगा। अब आप देखिए सी एच फोर की जो free energy plus point sixty six electron volt से वन पॉइंट एटीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ओर गिनेंगे। इस प्रकार कार्बन के लिए जो ग्राफ प्राप्त होगा वो इस प्रकार का प्राप्त होगा। आप देखिए अम्लीय व क्षारीय माध्यम में कार्बन के ऑक्सीकरण अवस्था का चित्र आपको इस प्रकार से इसका ऑक्सीकरण अवस्था चित्र दिखाई देगा। ये जीरो जीरो से लेफ्ट हैंड की तरफ बाएं हाथ की ओर आपकी ऋणात्मक वैल्यूज हैं, दाएं हाथ की ओर आपकी धनात्मक वैल्यूज हैं और इसी प्रकार से ये आपकी फ्री एनर्जी है और ये अम्लीय और क्षारीय माध्यम में कार्बन का ऑक्सीकरण अवस्था चित्र आपको ये दिखाई दे रहा है। अब इस चित्र को अगर आप सरल रूप में देखें तो इस प्रकार से आपको ये प्राप्त होगा। देखिए ये तो आपने जो वाई एक्सिस है उस पर तो फ्री एनर्जी ले ली और जेड और एक्स एक्सिस पर आपने ऑक्सीकरण स्टेट्स ले ली। अब आप क्षारीय या एल्कलाइन मीडियम के लिए वक्र देखेंगे तो इस प्रकार से डॉटेड डॉटेड ये वक्र है, ये तो है आपका एल्कलाइन मीडियम का। और एक शार्प लाइन आपको ये दिखाई दे रही है, वो आप देखेंगे कि कार्बन ये सेंटर में है और कार्बन की जैसे जैसे ये सी ओ में कन्वर्ट हुआ, फिर एच टू सी ओ किसमें कन्वर्ट हुआ, H two C two O four में, और H two C two O four C O two में कन्वर्ट हो, हो रहा है। तो इस प्रकार से इसका जो अम्लीय माध्यम का वक्र है वो इस प्रकार से आपको शो होगा। और इसी प्रकार से क्षारीय माध्यम में आपको ये दिखाई दे रहा है। तो ये आपको ये ग्राफ का ये सरल रूप है। और अब हम क्या देखते हैं कि यदि आप देखेंगे कि किसी एक वर्ग के समस्त तत्वों के रेडॉक्स अपचयन मानों या हम कहें लैटिमर आरेखों की सहायता से फ्रॉस्ट आरेख या कहें ऑक्सीकरण अवस्था चित्र बनाएँ तो उस चित्र की सहायता से उस वर्ग के समस्त तत्वों का एक नज़र में कंपैरेटिव स्टडी किया जा सकता है। जैसे उदाहरण के तौर पर हम देखें 14 या कहें हम फोर्थ ए से सेवनटीन या कहें सेवेंथ ए तक के फ्रॉस्ट आरेखों का आप अध्ययन करेंगे तो एसिडिक एंड एल्कलाइन मीडियम में वर्ग फोर्टीन के लिए फ्रॉस्ट आरेख चित्र आप देखें इस प्रकार से आपको दिखाई दे रहा है। ये वर्ग फोर्टीन के लिए फ्रॉस्ट आरेख चित्र है। यहाँ पर देखिए ये इस प्रकार से दिखाई दे रहा है, कार्बन है, सिलिकॉन है और ये टिन, लेड और इनका ये इस प्रकार से ये फ्रॉस्ट आरेख चित्र दिखाई दे रहा है, जिसमें ये इनकी ऑक्सीकरण अवस्थाएं जीरो से लेफ्ट हैंड की तरफ नेगेटिव और राइट हैंड की तरफ पॉजिटिव, और ये एक्स वाई एक्सिस पर है आपकी फ्री एनर्जी। तो ये फोर्टीन वर्ग के लिए आपका कौन से मीडियम में, अम्लीय माध्यम में फ्रॉस्ट आरेख चित्र है। इसी प्रकार से अगर फोर्टीन वर्ग के एलिमेंट्स के लिए अगर आप एल्केलाइन मीडियम में अवस्था चित्र देखेंगे तो ये आपको बिल्कुल उससे अलग नज़र दिखाई दे रहा है। आप देखिए ये तो अम्लीय माध्यम में था और ये है आपका क्षारीय माध्यम में, तो बिल्कुल ही आपको एक अलग सा ही डायग्राम दिखाई दे रहा है। और ये फ्रॉस्ट आरेख चित्र है, वर्ग तो सेम है लेकिन मीडियम चेंज हो गया और मीडियम चेंज होने से उसके डायग्राम भी चेंज हो रहा है, उसकी एनर्जीज भी चेंज हो रही है, फ्री एनर्जी चेंज हो रही है। अब आप देखेंगे कि उपरोक्त अवस्था चित्र आपने देखे तो उनमें हम क्या निष्कर्ष निकालेंगे। पहला तो ये कि सभी तत्व प्लस फोर्थ ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं, लेकिन प्लस टू और माइनस फोर ऑक्सीकरण अवस्था भी कई कंपाउंड्स में शो होती है। सेकंड क्या कंक्लूजन निकाला कि ग्रुप में अगर ऊपर से नीचे की ओर जाने पर आप देखेंगे कार्बन अगर तत्व का अपन एक्सेप्शन छोड़ दें तो प्लस फोर ऑक्सीकरण अवस्था का स्टेबिलिटी कम होता जाता है। थर्ड कंक्लूजन निकाला हमने कि तत्वों की माइनस फोर ऑक्सीकरण अवस्था का स्थायित्व भी ऊपर से नीचे की ओर जाने पर घटता जाता है। जैसा कि आपने देखा कि जी एच फोर ऊपर है उच्च ऊर्जा स्तर पर कैसा है, अस्थायी। एस आई एच फोर व सी एच फोर वक्र में नीचे हैं, कम ऊर्जा स्तर पर हैं, तो ये किससे अधिक स्थायी है, जी एच फोर और सी एच फोर से अधिक स्थायी है। और एस आई ओ टू सबसे निम्नतर ऊर्जा स्तर पर है, तो ये एस आई एच फोर से बहुत अधिक स्थायी है। तो इस प्रकार से आपने वर्ग फोर्टीन के लिए अम्लीय व क्षारीय माध्यम में आपने फ्रॉस्ट आरेख डायग्राम का डिस्कस किया और साथ ही डिस्कस किया हमने ऑक्सीकरण अवस्था चित्र बनाने की विधि के पॉइंट्सों के बारे में। Thank you.